नमस्ते। ENGINEERING DRAWING 2nd YEAR में पढ़ने वाले सभी आईटीआई के स्टूडेंट्स जो MECHANICAL GROUP से संबंधित हैं उनके लिए चैप्टर वेरी इंपॉर्टेंट है। आज हम टाइप ऑफ SCREW THREADS के बारे में पढ़ेंगे। ये सिलेबस इलेक्ट्रिकल ग्रुप का है जो आपके काम का नहीं है। मैकेनिकल वाले मैकेनिकल का ये सिलेबस देखें, 2nd YEAR ITI में जो MECHANICAL GROUPS, तो मैकेनिकल ट्रेड ग्रुप में ये 22 ट्रेड्स हैं। इनमें से अगर आपकी कोई ट्रेड है तो ये चैप्टर आपके लिए इम्पोर्टेंट है। तो इसमें टोटल 8 टॉपिक दे रखे हैं। स्क्रू चूड़ियाँ, सबसे पहले SCREW THREADS किस प्रकार की होती है, तो ये एक हेलिकल खांचा होती है जो बेलनाकार अथवा शंक्वाकार सतह पर अंदर या बाहर बनाई जाती हैं। इनका उपयोग इंजीनियरिंग कार्य में बहुत होता है। इसका उपयोग बोल्ट, नट, स्क्रू, स्टड आदि में किया जाता है। इसके उपयोग से किसी भी पार्ट को आसानी से बिना तोड़े जोड़े अलग किया जा सकता है। किसी सतह पर बाहर की ओर बनी चूड़ियाँ उन्हें हम एक्सटर्नल थ्रेड कहेंगे और सतह के अंदर बनी चूड़ियाँ इंटरनल थ्रेड कहलाएगी। तो एक्सटर्नल थ्रेड में ये टू मेथड्स दे रखे हैं, इस प्रकार बना सकते हैं लेफ्ट साइड में और राइट हैंड साइड में इस प्रकार दर्शाएँगे। तो इस पर ये लेटर लाइन से शो कर रखा है एम ट्वेंटी और सी आर एच, तो मैट्रिक थ्रेड है और नॉमिनल डायमीटर दे रखा है 20 और पिच इन मिलीमीटर दे रखा है, फिर टॉलरेंस ग्रेड और आर एच का मतलब right hand thread. External thread के अंदर आपने देख लिया, अब इंटरनल थ्रेड के अंदर देखिए, इंटरनल थ्रेड इस प्रकार भी सो सकते हैं। ये सेक्शन करके देखा है, फुल सेक्शन। फुल सेक्शन करने के बाद किसी पार्ट का इंटरनल थ्रेड हमको इस प्रकार से दिखाई देगी, इस प्रकार शो करना है। इसमें डीप 25 लिखा हुआ है। ड्रिल तो है आपके 25 डीप एम बारह और एम पंद्रह की ये थ्रेड्स हैं 20 डीप। अब SCREW THREADS के भाग ये देखिए, एलिमेंट्स ऑफ SCREW THREADS। सबसे पहले नॉमिनल डायमीटर, जो मैक्सिमम डायमीटर होता है, और ये मेजर डायमीटर भी कहलाता है। माइनर डायमीटर जो होता है वो क्रेस्ट डायमीटर और रूट और क्रेस्ट के मध्य से यदि हम मेजर करेंगे तो पिच डायमीटर कहलाएँगे। तो ये क्रेस्ट जो हवा में कॉर्नर ओपन है वो क्रेस्ट कहलाएँगे और जो कॉर्नर मेटल के अंदर है वो रूट कहलाएँगे। तो ये पिच शो कर रखा है, थ्रेड का एंगल शो रखा है और ये फ्लैंक है और ये लीड दे रखी है और ये रूट। SCREW THREADS के विभिन्न भाग होते हैं। क्रेस्ट, यह बाह्य थ्रेड में सबसे बाहरी कोर आउटर मोस्ट एज होती है और इंटरनल थ्रेड में सबसे अंदर की कोर इनर मोस्ट एज होती है। फ्लैंक, क्रेस्ट तथा रूट के मध्य की सतह जो होती है वो फ्लैंक कहलाती है। लीड, यह अक्ष के समांतर मापी गई दूरी होती है जो थ्रेड फॉर्म पर एक बिंदु तथा उससे लगे अन्य संबंधित थ्रेड फॉर्म के मध्य होती है, अर्थात क्रेस्ट से क्रेस्ट या रूट से रूट तक की दूरी होती है। पिच को हम थ्रेड की प्रति इकाई लंबाई में थ्रेड की संख्या भी कहते हैं। पिच को हम थ्रेड की प्रति इकाई लंबाई में थ्रेड की संख्या। दूसरे शब्दों में कहें तो नट द्वारा बोल्ट पर एक चक्कर घुमाने पर अक्षीय दिशा में तय दूरी वो थ्रेड की लीड कहलाती है। तो lead N into P, N है थ्रेड की स्टार्ट संख्या, पी है थ्रेड की पिच। यदि एन बराबर वन है तो थ्रेड सिंगल स्टार्ट होता है और एल बराबर पी हो जाता है। इस अवस्था में थ्रेड की लीड उसकी पिच के बराबर होती है। पिच यह अक्ष से समांतर नापी गई दूरी होती है जो थ्रेड फॉर्म पर दो क्रमागत बिंदु बिंदुओं के मध्य की दूरी होती है। रूट, ये एक बाह्य थ्रेड के सबसे अंदर का भाग तथा एक आंतरिक थ्रेड का सबसे बाहरी भाग होता है। थ्रेड का जो एंगल दो फ्लैंकों के बीच का जो कोण होता है वो थ्रेड एंगल कहलाता है, जो अक्ष से अक्ष गुजरने वाले तल से मापा जाता है। मेजर और नॉमिनल डायमीटर, यह SCREW THREAD का सबसे बड़ा व्यास होता है। ब्रिटिश स्टैंडर्ड फाइन तथा ब्रिटिश स्टैंडर्ड पाइप थ्रेड, यह भी विटवर्थ थ्रेड की तरह होती है, परंतु इसके पिच अत्यंत फाइन होने के कारण इसकी गहराई कम होती है। ये बीएसपी थ्रेड सामान्यतः गैस, स्टीम तथा जल पाइपों में प्रयोग की जाती है तथा बीएसएफ ऑटोमोबाइल तथा एयरक्राफ्ट में भी प्रयोग होती हैं। मैट्रिक थ्रेड, ये नीचे इसका आरेख दिया गया है। इंडियन स्टैंडर्ड ब्यूरो ने मैट्रिक पद्धति पर आधारित यूनिफाइड SCREW THREAD प्रोफाइल को मानक थ्रेड के रूप में भारत में प्रयोग के लिए प्रस्तुत किया है, जिसे नीचे चित्र में समझाया है।
और इस मैट्रिक थ्रेड को आईएसओ प्रोफ़ाइल कहा जाता है। इस पद्धति में थ्रेड के पिच को निश्चित किया गया है, न कि थ्रेड की संख्या प्रति इकाई लंबाई को। मैट्रिक थ्रेड को एम अक्षर के व्यास के साथ लिखा जाता है, जैसे एम थर्टी, जहाँ थर्टी जो है स्क्रू का मिलीमीटर में व्यास होता है। निम्न तालिका में एक नीचे दे रखी है, पिच तथा कोर व्यास का छः मिलीमीटर से लेकर उनचालीस मिलीमीटर व्यास तक के मूल्य अंकित हैं। ये मैट्रिक मैट्रिक थ्रेड का रूप है। छः मिलीमीटर व्यास का पिच एक मिलीमीटर, कोर व्यास point four point seven three three. तो ये जो टेबल दे रखी है छः से लेकर उनचालीस तक। British association thread, B A thread, यह प्राय छोटे यंत्रों के स्क्रू में प्रयोग होता है। थ्रेड का जो कोण है इसका साढ़े सैंतालीस डिग्री होता है, सैंतालीस पॉइंट पाँच। इसमें थ्योरेटिकल गहराई का पॉइंट टू थ्री सिक्स भाग शिखर तथा तली में गोलाई के लिए होता है तथा वास्तविक गहराई पॉइंट सिक्स पी होती है। थ्योरेटिकल गहराई one point one three six P होती है और वास्तविक गहराई ज़ीरो पॉइंट सिक्स पी होती है। इसमें एच और डी के मान लिख रखे हैं। एच का मान है point eight six six P और डी का मान है पॉइंट सेवन ज़ीरो पी और सैंतालीस पॉइंट पाँच थ्रेड का एंगल दे रखा है, पिच यहाँ से यहाँ तक ये शो कर रखे हैं। सेलर थ्रेड, यह थ्रेड यूएसए में मानक रूप में अपनाया जाता है। इसमें कोण साठ डिग्री का होता है। इसमें थ्योरेटिकल डेप्थ का एक बटा आठ भाग शीर्ष तथा तली पर स्क्रू के अक्ष के समांतर काट दिया जाता है, अतः इससे क्रेस्ट तथा रूट सीधे होते हैं। इसका थ्योरेटिकल डेप्थ डी है point zero point eight six six P और एक्चुअल डेप्थ होती है point six four nine P. तो इसमें भी कैपिटल और एच डी का मान दोनों याद रखना है। ये अमेरिकन स्टैंडर्ड थ्रेड। फिर स्क्वायर थ्रेड, इस थ्रेड में इसके फ्लैंक या पार्श्व भुजा अक्ष के लंबवत होती है, अतः ये एक दूसरे के समांतर होते हैं। इसका प्रयोग प्रायः शक्ति संचरण पावर ट्रांसमिशन के लिए किया जाता है। यह नट की अक्सियल या स्क्रू प्रति चक्कर में प्रयोग होते हैं। ट्रायंगल थ्रेड की अपेक्षा वर्गाकार थ्रेड में पिच बड़ी होती है। गहराई तथा थ्रेड की जो मोटाई है पिच के आधी होती है, पॉइंट फाइव पी। तो ये स्क्वायर थ्रेड का ये फिगर दे रखा है। अब एक्मे थ्रेड, एक्मे थ्रेड जो है यह वर्गाकार थ्रेड का एक मॉडिफाइड रूप है। यह काटने में आसान तथा रूट पर वर्गाकार थ्रेड की अपेक्षा अधिक मजबूत होता है। इसका प्रयोग उन नटों के लिए किया जाता है जो दो भागों में बनाए जाते हैं। इसका जो कोण उनतीस डिग्री होता है तथा गहराई स्मॉल डी बराबर zero point five P plus point two five millimetre होती है। क्रेस्ट पर थ्रेड की जो मोटाई है वो point three seven zero seven P होती है। इनका उपयोग अधिक लोड पर गति शक्ति संचरण के लिए किया जाता है। अधिक लोड पर गति शक्ति संचरण के लिए किया जाता है एक्मे थ्रेड। तो आपने वर्कशॉप में लेथ मशीन के जो लीड स्क्रू होता है, जो बेड के नीचे पूरी लंबाई में लीड स्क्रू होता है, उस पर ये एक्मे थ्रेड का स्पिंडल होता है और हाफ नट उसके ऊपर चलता है। अब आता है नक्कल थ्रेड। यह भी वर्गाकार थ्रेड का मॉडिफाइड रूप है। वर्गाकार थ्रेड के कोनों को गोल करके बनाया जाता है, तो इसका जो परिच्छेद आर बराबर पॉइंट टू फाइव पी होते हैं। ये त्रिज्या के सेमी सर्कल होते हैं और इसकी जो गहराई है जीरो डी बराबर जीरो पॉइंट फाइव पी होती है। इसका प्रयोग रेलवे कैरिज के कपलर तथा इलेक्ट्रिकल बल्ब में हो, होता है। इन्हें आसानी से बार बार खोलने एवं कसने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो ये नकल थ्रेड का स्वरूप है, आप देख लीजिए। बटर थ्रेड, इसे ट्रायंगुलर या स्क्वायर थ्रेड की मिलाकर बनाया गया है। ट्रायंगुलर थ्रेड और स्क्वायर थ्रेड दोनों को मिलाकर बनाया गया है। इसमें थ्रेड का एक फ्लैंक स्क्रू के अक्ष के लंबवत होता है और दोनों फ्लैंकों के बीच जो कोण होता है पैंतालीस डिग्री का होता है। इसके थ्योरेटिकल डेप्थ पिच के बराबर होती है और इसमें एक बटा आठ भाग क्रेस्ट तथा रूट पर अक्ष के समांतर काट दिया जाता है। यह थ्रेड तभी उपयुक्त है जब बल पूर्णतः एक ही दिशा में लग रहा हो, तब ये बटर थ्रेड बड़ी इंपॉर्टेंट है। एच और पी दे रखे हैं। थ्योरेटिकल डी बराबर पी के बराबर मानेंगे, एक्चुअल डेप्थ डी बराबर थ्री पॉइंट फोर डी होती है। बेंच वाइस, इसका उपयोग बेंच वाइस स्क्रू प्रयोग में किया जाता है। तो आज आपने थ्रेड्स के बारे में पढ़ा है। इनमें से कोई भी एक थ्रेड एग्जाम में आ सकती है। अगर पिच दे रखा है तो ये वैल्यू निकाल करके मेजर करके बनाएंगे। फ्री हैंड स्केच पूछे तो केवल इसका शेप बनाकर एच और पी के मान शो करने और एंगल शो करना है और ये सेक्शन लाइन शो करनी है। Thank you.